Hello and welcome back to my YouTube channel, hope are all doing well. तो देखो आज हम Himachal के कुछ क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इससे पहले हम पार्ट 28 यानी कि 28 वीडियोस ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिनमें हमने सिर्फ और सिर्फ Himachal के क्वेश्चंस को डिस्कस करके रखा हुआ है। तो अगर आपने वो वाली वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएँ, वहाँ पर Himachal questions करके लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। बाकी आज हम पार्ट नंबर 29 को डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चंस को हम बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे। बाकी अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, साथ में इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। क्वेश्चन नंबर हमारा 77 है, Shanidev temple is located at which place in Himachal Pradesh. तो शनिदेव मंदिर Himachal के किस स्थान पर स्थित है? अब देखो मैं आपको हर बार बताता हूँ कि शनिदेव मंदिर कहाँ पर है, तो वो है हमीरपुर में, और हमीरपुर में किस जगह पर स्थित है तो ये मैंने आपको हर बार बताया था, तो वो है लंबलू में। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। देखो बाला सुंदरी मंदिर ये कहाँ पर है, तो यह सिरमौर में है। सिरमौर में कहाँ पर, तो यह त्रिलोकपुर में है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है ब्रजेश्वरी मंदिर और ज्वाला माता का मंदिर वो कहाँ पर है, तो वो है कांगड़ा में। उसके बाद आपसे पूछा जाता है नैना देवी का मंदिर, नैना माता का मंदिर कहाँ पर है, तो वो है बिलासपुर में। उसके बाद देखो अभी फिलहाल के एग्जाम में पूछा जा रहा है ब-, बडोली देवी का मंदिर ये कहाँ पर है, तो ये दोनों के दोनों नैना देवी और बडोली देवी का मंदिर ये कहाँ पर है, तो ये बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है नर्मदेश्वर मंदिर, गौरी शंकर मंदिर, गसोता मंदिर, बाबा बालकनाथ मंदिर, मुरली मनोहर मंदिर, ये सारे के सारे मंदिर कहाँ पर हैं, तो ये है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में। अच्छा, यहाँ से आप एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट्स कर, करके बताओ कि कालीबाड़ी मंदिर ये कहाँ पर स्थित है, ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, Sari fair is celebrated at which place in Himachal Pradesh. तो सारी मेला Himachal के किस स्थान पर मनाया जाता है, तो सारी मेला जो है तो सोलन के अर्की में मनाया जाता है। सो ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो ये तो हमने बात कर ली सारी मेला की। कई बार आपसे पूछा जाता है लवी मेला, लवी मेला कहाँ पर मनाया जाता है, तो देखो लवी मेला मनाया जाता है रामपुर बुशहर में यानी कि शिमला में। कई बार आपसे पूछा जाता है नलवाड़ी मेला, नलवाड़ी मेला कहाँ पर मनाया जाता है, तो यह बिलासपुर में मनाया जाता है। फिर उस-, अ, उसके बाद आपसे पूछा जाता है गुग्गा मेला, गुग्गा मेला कहाँ पर मनाया जाता है, तो गुग्गा मेला भी बिलासपुर में मनाया जाता है, लेकिन यह बिलासपुर के किस स्थान में मनाया जाता है ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो गुग्गा मेला जो है तो गेहड़वी में मनाया जाता है जो कि बिलासपुर में पड़ता है। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है मारकंडा मेला ये कहाँ पर लगता है, तो मारकंडा मेला बिलासपुर के जुखाला में लगता है। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है बिल कालेश्वर मंदिर, अ, बिल कालेश्वर मेला कहाँ पर मनाया जाता है, तो बिल कालेश्वर मेला जो है तो कांगड़ा में मनाया जाता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स भी आपको यहाँ से नो, नोट रखने हैं। पत्थर का खेल कहाँ पर लगता है, तो ये भी शिमला के हलोग में लगता है। क्वेश्चन हमारा 79 है, Bhojri festival is celebrated at which place in Himachal Pradesh. तो भोजरी उत्सव Himachal के किस स्थान पर मनाया जाता है, तो इस चंबा डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। सो ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। देखो भोजरी उत्सव की हमने बात की, ये कहाँ पर, ये चंबा में मनाया जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है बसोवा त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है, तो बसोवा त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है, तो यह जो है तो कांगड़ा जिले में मनाया जाता है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है लोसर त्यौहार, उसके बाद फुलैच त्यौहार ये कहाँ पर लगते हैं, तो यह किन्नौर में लगते हैं। अब देखो एक एग्जाम में पूछा गया था फूल यात्रा, फूल यात्रा कहाँ पर मनाई जाती है, तो फूल यात्रा मनाई जाती है, अ, चंबा के पांगी में, ये भी आपको नोट रखना है। नवाला किन का त्यौहार है, तो नवाला जो है तो गद्दियों का त्यौहार है, ये भी आपको पॉइंट नोट रखना है।
अगले क्वेश्चन की बात करें, Karthi is a folk dance of which region of Himachal Pradesh. तो करथी Himachal के किस जिले का लोक नृत्य है? तो यह कुल्लू का लोक नृत्य है। ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो आपसे पूछे जाते हैं किन्नौर के, किन्नौर के कौन कौन से हैं? तो वो हैं कयांग, बाक्यांग, बोयांगछू, ये सारे के सारे लोक नृत्य कहाँ के हैं? तो वो हैं किन्नौर के। लाहौल स्पीति के भी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से? शांत और शाबू कहाँ पर लगते हैं? तो लाहौल स्पीति में। अब देखो कुल्लू की हमने बात की, एक तो आपको पता चल गया करथी। फिर देखो अक्सर आपसे पूछा जाता है लालहड़ी लोक नृत्य ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो लालहड़ी लोक नृत्य भी कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। स्वांग टेगी लोक नृत्य ये भी कहाँ पर लगता है? तो स्वांग टे, टेगी लोक नृत्य भी कुल्लू में मनाया जाता है। तो ये भी कुछ बेसिक से हैं, ये भी आपको नोट रखने हैं। अच्छा, ठोडा लोक नृत्य ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में मनाया जाता है। फिर आपसे पूछा जाता है घुघती लोक नृत्य ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो यह शिमला में मनाया जाता है। ये सारे के सारे आपको नोट रखने हैं। अच्छा, छोहारा लोक नृत्य यह कहाँ पर मनाया जाता है? ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा एटी वन है, Polandry in the Himalayas book is written by. तो पोलैंड्री इन द हिमालयस पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो हैं doctor Y S Parmar. Option C देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो कुछ एक स्टूडेंट्स को पता नहीं होगा, कुछ एक स्टूडेंट्स यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं पोलैंड्री इन द हिमालयस और हिमालयन पोलैंड्री में। अब देखो पोलैंड्री इन द हिमालयस पुस्तक किसने लिखी है? तो वो लिखी है डॉक्टर वाई एस परमार ने। बट अगर आपसे पूछा जाएगा हिमालयन पोलैंड्री तो वो किसने लिखी है? वो लिखी है डी एन मजूमदार ने। तो ये पॉइंट आपको नोट रखने हैं। अच्छा, कामनिया किन्नौर ये पुस्तक किसने लिखी है? तो कामनिया किन्नौर जो है तो आर के कौशल ने लिखी है। ये पॉइंट आपको नोट रखने हैं। अच्छा, अभी फिलहाल एक एग्जाम में पूछा गया था त्वारिख जुब्बल कोहिस्तान ये पुस्तक किसने लिखी है? त्वारिख जुब्बल कोहिस्तान ये पुस्तक किसने लिखी है? तो यह भगवान दास ने पुस्तक लिखी है। ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। अच्छा, बिलासपुर की कहानी पुस्तक किसने लिखी है? तो बिलासपुर की कहानी पुस्तक लिखी है अक्षर सिंह ने। ये भी पॉइंट आपको पता होना चाहिए। अच्छा, एक और क्वेश्चन, वैदिक आर्य और Himachal यह पुस्तक किसने लिखी है? तो वैदिक आर्य और Himachal एम आर ठाकुर ने यह पुस्तक लिखी है। ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। अगले क्वेश्चन की बात, सो क्वेश्चन नंबर हमारा 82 है, संजय विद्युत परियोजना in which district of Himachal Pradesh. तो संजय विद्युत परियोजना Himachal के किस जिले में है? तो देखो संजय विद्युत परियोजना को ही जो है तो भाभा विद्युत परियोजना कहा जाता है। यह जो है तो किन्नौर जिले में स्थित है। सो ऑप्शन डी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो संजय विद्युत परियोजना से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सारे के सारे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन कि यह जो संजय विद्युत परियोजना है यह किस डिस्ट्रिक्ट में है? किन्नौर में। किस नदी पर स्थित है? तो यह भाभा नदी पर स्थित है। भाभा किसकी सहायक नदी है? तो यह सतलुज की सहायक नदी है। और कितने मेगावाट की यह परियोजना है? तो 120 मेगावाट की यह परियोजना है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स आपको नोट रखने हैं। अच्छा, नाथपा झाकड़ी से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो नाथपा झाकड़ी ये जो प्रोजेक्ट है यह कहाँ पर है? तो यह किन्नौर में है। किस नदी पर है? सतलुज नदी पर है। उसके बाद यह कितने मेगावाट की परियोजना है? तो यह 1500 मेगावाट की परियोजना है। अच्छा, कौन सी एजेंसी इसको एग्जीक्यूट करती है? तो ना, नाथप्पा झाकड़ी प्रोजेक्ट को जो है तो S J V N L यानी कि सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड जो है तो एग्जीक्यूटिंग एजेंसी है इसकी। ये भी पॉइंट आपको यहाँ से नोट रखना है।
तो अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन हमारा 83 है, Himachal Pradesh state information commission was constituted in which year. तो Himachal Pradesh राज्य सूचना आयोग का गठन जो है तो किस वर्ष में हुआ था? तो 2006 में इसका गठन किया गया था। अच्छा, इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, हिमस्वान। ये मैंने आपको बताया था कि हिमस्वान की स्थापना कब की गई थी Himachal Pradesh में। तो देखो हिमस्वान की स्थापना जो है तो Himachal Pradesh में 2008 में की गई थी। ये क्वेश्चन देखो बहुत बार एग्जाम में अब बन रहा है, तो ये आपको बिल्कुल नोट रखना है। मैंने आपको इसकी फुल फॉर्म भी बताई हुई थी, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है ये आप नीचे कमेंट्स में बता दो। क्वेश्चन नंबर हमारा 84 है, the first vice chancellor of Himachal Pradesh university was. तो Himachal Pradesh के विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति, यहाँ पर देखो उपकुलपति होना चाहिए, तो उपकुलपति कौन थे ये आपसे पूछा गया है। तो देखो Himachal Pradesh विश्वविद्यालय यानी कि Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी एचपीयू के पहले उपकुलपति कौन थे? तो वो थे आर के सिंह यानी कि रामकरण सिंह। सो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब देखो आप कंफ्यूज कहाँ पर होते हो, आप कंफ्यूज होते हो Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी हो गई, उसके बाद आपसे पूछा जाता है कृषि विश्वविद्यालय जो कि पालमपुर में है, फिर आपसे पूछा जाता है नौनी यूनिवर्सिटी जो कि कहाँ पर है, जो कि सोलन डिस्ट्रिक्ट में है। अब देखो यहाँ पर आप कैसे कंफ्यूज होते हो, तो आपको यहाँ पर बिल्कुल क्लियर रहना है कि Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी इसके पहले उपकुलपति कौन थे? तो वो थे डॉक्टर आर के सिंह यानी कि रामकरण सिंह। फिर आपसे कृषि विश्वविद्यालय यानी कि पालमपुर का पूछा जाता है कि कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के पहले उपकुलपति कौन थे? तो वो थे हेतराम कालिया। फिर आपसे नौनी यूनिवर्सिटी जो कि सोलन में है इसके पहले उपकुलपति पूछे जाते हैं, तो इसके पहले उपकुलपति थे एम आर ठाकुर। तो ये तीनों के तीनों आपको नोट रखने हैं। अच्छा, Himachal Pradesh यूनिवर्सिटी की स्थापना कब की गई थी? 1970। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बनता है। कृषि विश्वविद्यालय जो कि पालमपुर में है इसकी स्थापना कब की गई थी? 1978 में। उसके बाद नौनी यूनिवर्सिटी जो कि कहाँ पर है? सोलन में, इसकी स्थापना कब की गई थी? 1985 में। तो ये सारे के सारे बेसिक से पॉइंट्स हैं, ये आपको नोट रखने हैं। बाकी अभी तक अगर आपने हमको टेलीग्राम और Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर जाकर फॉलो कर ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी देखो लिंक कई बार चलता नहीं है तो आपको सिंपली टेलीग्राम पर जाना है और at the rate Letsprepare2 search करना है, आपको हमारा चैनल मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 85 की बात करें, with how many districts was Himachal Pradesh formed as chief commissioners province in 1948। तो सन 1948 में चीफ कमिश्नर प्रोविंस के रूप में Himachal का गठन कितने जिलों के साथ हुआ था? तो चार जिलों के साथ हुआ था। सो ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वो चार जिले कौन कौन से थे ये आपको पता होना चाहिए। तो वो चार जिले थे चंबा, महासू, मंडी और सिरमौर। अच्छा, ये तो हमने देख लिए चार जिले। अच्छा, Himachal Pradesh का पांचवा जिला कौन सा बना था? तो Himachal का पांचवा जिला बना था बिलासपुर। कब बना था? ये डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये बना था 1 जुलाई 1954, 1954 को बना था। फिर छठा जिला कौन सा बना था Himachal Pradesh था प्रदेश का? तो वो बना था किन्नौर। और कब बना था? तो ये बना था 1960, 1960 को। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स हैं, ये आपको नोट रखने हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 86 है, when did the case of Dhami shoot out occur. तो धामी गोलीकांड की घटना जो है तो कब हुई थी? तो ये हुई थी sixteen of July 1939। Option B देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ से क्वेश्चन क्या क्या पूछे जाते हैं वो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। धामी गोली कांड के नेता कौन थे? तो देखो धामी गोली कांड जब उस समय हुआ था तो नेता कौन थे उस समय? तो वो थे भागमल सोरठा। और उस समय जो है तो राजा कौन था, यानी कि राणा कौन था? तो वो था राणा दलीप सिंह। अब देखो यहाँ से एक और क्वेश्चन पूछे जाते हैं धामी से। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि धामी में प्रेम प्रचारिणी सभा का गठन जो है तो कब किया गया था? तो धामी में प्रेम प्रचारिणी सभा का गठन जो है तो 1937 1937 में किया गया था। और नेता कौन थे? तो नेता थे पंडित सीताराम। फिर आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि धामी की जो प्रेम प्रचारिणी सभा थी तो इसे जो है तो कब धामी रियासत प्रजामंडल में बदला गया था, यानी कि इसका नाम चेंज करके जो है तो धामी रियासत प्रजामंडल कब किया गया था? तो इसका नाम चेंज किया गया था 1939 में। अगर एग्जैक्ट डेट पूछी जाएगी तो 13 जुलाई 1939 को इसका नाम चेंज किया गया था। तो ये सारे के सारे बेसिक से पॉइंट्स हैं, ये आपको नोट रखने हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, Who invaded Kangra in 1805 AD? तो सन 1805 में कांगड़ा पर किसने आक्रमण किया था? तो ये था अमर सिंह थापा। ऑप्शन सी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन था, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो उस समय कांगड़ा का राजा था संसार चंद। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि संसार चंद ने जो है तो कब ज्वालामुखी संधि की थी रणजीत सिंह के साथ? तो 1809 में जो है तो ज्वालामुखी संधि की गई थी किसके साथ? तो वो की गई थी रण, राजा रणजीत सिंह के साथ। अच्छा, 1815 में एक संधि हुई थी, वो कौन सी थी? तो वो थी संगौली की संधि। और यह किन किन के बीच में हुई थी? तो यह अंग्रेजों और गोरखों के बीच में हुई थी। ये भी पॉइंट आपको नोट रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 88 है, In which temple were 300 Sanskrit books translated into Persian on Firoz Shah Tughlaq ordered preserved? तो फिरोज शाह तुगलक के आदेशानुसार किस मंदिर में 300 संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद जो है तो फारसी में सुरक्षित रखा गया था? तो वो कौन सा मंदिर था? तो वो था ज्वालामुखी मंदिर। ऑप्शन सी देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पर देखो मैं आपको पूरा का पूरा क्रम बता रहा हूँ, जिन्होंने भी Himachal में जो है तो लूटपाट की थी, जिन्होंने कांगड़े किले को लूटा था, तो वो मैं यहाँ पर आपको बताने जा रहा हूँ। देखो सबसे पहले 1009 ईस्वी में जो है तो महमूद गजनवी ने कांगड़ा पर आक्रमण किया और कांगड़ा पर आक्रमण करके उसने ब्रजेश्वरी देवी मंदिर पर जो है तो आक्रमण किया था और वहाँ पर लूटपाट मचा दी थी। उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था जगदीश चंद। उसके बाद तेरह सौ सैंतीस में तेरह सौ सैंतीस में जो है तो कांगड़ा पर आक्रमण किसने किया था? तो वो किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने। और उस समय कांगड़ा का राजा कौन था? तो वो था पृथ्वीचंद। उसके बाद जाकर के तेरह सौ पैंसठ में किसने जो है तो कांगड़ा पर आक्रमण किया था? तो वो था फिरोज शाह तुगलक, जो कि यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। और इसने ज्वालामुखी मंदिर से जो है से जो है तो तीन सौ संस्कृत पुस्तकों का अनुवाद करवा लिया था। और उस समय राजा कौन था कांगड़ा का, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस समय राजा था रूपचंद। उसके बाद आपको पता है तेरह सौ अट्ठानवे में तैमूर लंग ने आक्रमण किया था कहाँ पर? शिवालिक पहाड़ियों पर, ना कि कांगड़ा पर। तो इसने शिवालिक पहाड़ियों पर आक्रमण किया था, लेकिन उस समय कांगड़ा का राजा कौन था, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो इस समय कांगड़ा का राजा था मेघचंद। तो ये सारे के सारे बेसिक से पॉइंट्स हैं, ये आपको नोट रखने हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा 89 है, Mukila glacier is situated in which district of Himachal Pradesh?
तो मुक्कीला ग्लेशियर Himachal के किस जिले में स्थित है? तो यह लाहौल स्पीति में स्थित है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बहुत बार हमने यह क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ है। जैसे लाहौल स्पीति में बहुत सारे आ, क्या बोलते हैं ग्लेशियर हैं, तो वो मैं यहाँ पर आपको बता बता देता हूँ। जैसे बड़ा शिकड़ी हो गया, गेफांग ग्लेशियर हो गया, कुल्टी ग्लेशियर हो गया, भागा ग्लेशियर हो गया, मुकीला ग्लेशियर हो गया, लेडी ऑफ केलोंग हो गया, फिर सोना पानी ग्लेशियर हो गया। अच्छा, पेराद ग्लेशियर भी अक्सर एग्जाम में पूछा जा रहा है, तो ये भी आपको नोट रखना है। पेराद ग्लेशियर भी लाहौल स्पीति में है। उसके बाद मियार ग्लेशियर हो गया। ये सारे के सारे कहाँ पर हैं? तो ये सारे के सारे जो है तो लाहौल स्पीति में स्थित है। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर हमारा 90 है, Swan valley is situated in which district of Himachal Pradesh. तो स्वां घाटी Himachal के किस जिले में स्थित है? तो यह ऊना में स्थित है। ऑप्शन ए देखो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखो ये तो हमने बात कर ली स्वां घाटी की। कई बार आपसे पूछा जाता है क्यारदादून वैली, तो क्यारदादून वैली कहाँ पर है? तो वो है सिरमौर में। उसके बाद सोलन में कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज हैं, जैसे दून हो गई, सपरून हो गई, सरसा हो गई, नालागढ़ हो गई। ये सारी की सारी वैलीज कहाँ की हैं? तो वो है सोलन की। बल्ल घाटी कहाँ की है? तो बल्ल घाटी कहाँ की है? तो यह है मंडी की। तो ये सारी की सारी आपको नोट रखनी है। क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें, Solang mountain peak is located in which district of Himachal Pradesh. तो सोलंग पर्वत चोटी Himachal के किस जिले में स्थित है? अब देखो कंफ्यूज आप कहाँ पर होते हो, सोलंग और चोलंग में, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो सोलंग पर्वत चोटी है ये कहाँ पर है? तो देखो सोलंग पर्वत चोटी है कुल्लू में, ये आपको पॉइंट नोट रखना है। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि चोलंग पर्वत चोटी कहाँ पर है? तो चोलंग पर्वत चोटी कहाँ पर है? तो ये है कांगड़ा में, ये आपको पॉइंट नोट रखना है। अच्छा देखो एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है पतालसू, पतालसू पर्वत चोटी ये कहाँ पर है? तो देखो पतालसू पर्वत चोटी कहाँ पर है? तो ये है कुल्लू में, ये आपको नोट रखना है। एक और क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भारवैन, भारवैन पर्वत चोटी कहाँ पर है? तो यह है ऊना में, ये भी आपको नोट रखना है। तो देखो गाइस ये थे हमारे कुछ क्वेश्चंस। आई होप वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जरूर से इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care.